अब आते हैं कि film making का पहला हमने पार्ट बताया है कि scripting, screen play, story idea, इस सब के बारे में हल्का नॉलेज हो गया कुछ। हाँ, इसको कैसे बनाना है, कैसे डेवलप करना है, उसको लिखने का तरीका क्या है, वो इतने कम समय में नहीं हो पाएगा, लेकिन नेक्स्ट हम बता रहे हैं। जब आपके दिमाग में आ गया कि ये हमको स्क्रिप्ट तैयार करनी है, फिर कौन सा डिपार्टमेंट में जाता है? टेक्निकल डिपार्टमेंट में। टेक्निकल डिपार्टमेंट क्या करता है, वो जो जो उसमें लोकेशन दिए हुए हैं उस लोकेशन को हंट करते हैं डायरेक्टर के साथ जा करके कि क्या हम उस जगह पर इस तरह से शूट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। अगर शूट कर सकते हैं तो क्या क्या दिक्कतें आ सकती हैं, क्या क्या परमिशन लेना पड़ेगा, कितने दिन लगेंगे, उसके नज़दीक में कौन सा होटल है, क्या है, ये सारी चीज़ें वो देखते हैं लोग। इधर दूसरा डिपार्टमेंट वो है कास्टिंग डिपार्टमेंट। कास्टिंग डिपार्टमेंट क्या करता है, मेन कास्ट को छोड़ करके, मेन कास्ट तो पहले से तय हो जाता है कि इसमें हम किसको लेंगे, यानी आ, हम मैं शाहरुख खान को लूँगा या सलमान खान को लूँगा या नया किसी हीरो को लूँगा, हीरोइन को लूँगा, ये तो पहले से डिसाइड हो जाता है। लेकिन बाकी कास्ट एक कास्टिंग डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाता है कि आप टेंटेटिव कास्टिंग करके हमको दीजिए। यानी एक फादर का रोल है, पचपन साल एज है, लिखा हुआ रहेगा, वो थोड़ा गुस्सैल का है, उसके बड़े मूछे हैं, मूछ हो ना हो लेकिन अगर मूछ लगाने पर वो अच्छा लग रहा है कि नहीं ये डिपेंड करता है, और वो बहुत लाउड बात करता है। तो ये सारी चीज़ें एक एक कास्ट के लिए डिटेल राइटर लिख के देता है कि हमको ऐसा कास्ट चाहिए। तो कास्टिंग डिपार्टमेंट क्या करता है, उससे मिलता जुलता कास्ट वो अपने यहाँ पर जो ऑडिशन आप लोग एक्टर्स हैं देने जाते हैं तो वो करके देखते हैं। आप लोग ऑडिशन देने जाते होंगे तो ऐसा देखते होंगे, लोग बोलते हैं you are fit, you are not fit. तो जो not fit, तो not fit क्यों बोलते हैं? क्योंकि उनके कास्ट में जो चीज़ लिखा हुआ है लोगों को उसमें बुरा नहीं मानना चाहिए। और not fit का मतलब ये नहीं है कि आप कर नहीं सकते हो, आप दूसरे रोल में फिट हो, इस रोल के लिए फिट नहीं हो, तो not fit हो गया। उसके बाद बुलाकर आपसे कुछ डायलॉग्स ली, उसके बाद दो तीन लोगों को सेलेक्ट किए पचास लोगों में या सौ लोगों में कि ये लोग इस रोल के लिए ठीक है। अब उन तीनों का वीडियो डायरेक्टर के पास भेजा गया, डायरेक्टर उसमें से सेलेक्ट किया, फिर शॉर्ट लिस्ट किया, स्क्रीन टेस्ट, फिर से दोबारा स्क्रीन टेस्ट किया, फिर उनको, तो इतना मेहनत करना पड़ता है कास्टिंग के लिए। तो लोग राइटर, ये जरूर है कि डायरेक्टर हर जगह रहता है, यानी जब राइटिंग होने गई, राइटिंग करके डायरेक्टर को लगा कि इस film को बनानी चाहिए, फिर से वो अब एक एक सीन पर मेहनत करता है कि मैं ये चाहता हूँ।
कैरेक्टर का डिस्क्रिप्शन है, ये राइटर लिख के देगा।
लेकिन अगर राइटर बड़ा है तो राइटर बोलेगा नहीं यही आपको शूट करना है, अगर डायरेक्टर बड़ा है तो उसमें चेंज करवाएगा अपने हिसाब से, और अगर उससे भी बड़ा एक्टर है तो तो ज़्यादा चेंज कराएगा।
इंटरफेरेंस ज़्यादा है हमारे यहाँ।
शूट चल रही थी मड में कहीं पर, और वो सिंगर भी हैं और हिट सिंगर हैं। तो उसके बाद उनका प्रोग्राम हो गया कि पटना में एक बड़ा शो मिल गया उनको जिसमें अच्छा पैसा मिल रहा था। तो बोल रहे हैं कि भैया ऐसा नहीं हो सकता है कि हम लोग ये जो सीन है हम लोग पटना में करें तो कितना अच्छा लगेगा, सोचिए। अब उन्होंने ये नहीं बोला कि हमको वहाँ जाना है, हम तो सोच रहे हैं ना भैया कि वहीं किया जाए। अच्छा भाई ठीक है। अब सोचो कि पूरी टीम को वहाँ भी मैनेज करना दो दिन के लिए, जो कि यहाँ पर हो सकता था, उनको फ्लाइट लेनी थी, वो उड़ गए। अब वहाँ बाकी पूरे प्रोडक्शन टीम को वहाँ पर ले जा कर के शूट कराना कितना टफ होता है। अब वहाँ कौन ना बोले, अगर आप बोलेंगे कि नहीं नहीं यहाँ पर ही बहुत ठीक है कर लीजिए आप जैसा है, अब पता चला रात को चले गए वो, अगले दिन नहीं आए, आपकी तो film लटकी हुई है। तो यहाँ पर इस film इंडस्ट्री में ये तो जरूर है कि कौन ज़्यादा सक्सेस है, अगर जो सक्सेस है उसकी बात आपको माननी ही पड़ेगी। तो बेहतर है कि आप ही सक्सेस हो जाइए ताकि आप ही के लोग बात मानें, ठीक है। अब यहाँ पर कैमरा हम लोग ये सोच के भी करते हैं कि हमारा बजट अगर थोड़ा ज़्यादा है तो हम और अच्छी कैमरा लेते हैं जिसमें कि बड़े लेंस और अच्छे लेंस यूज़ कर सकें, क्योंकि आप फाइव डी जैसे छोटे कैमरे पर अच्छे लेंस, आप अल्ट्रा प्राइम लेंस नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो अल्ट्रा प्राइम लेंस अगर आपको यूज़ करना है जिससे पिक्चर की क्लियरिटी बहुत अच्छी आए तो आपको कम से कम रेड कैमरे पर जाना होगा। रेड वन आया था, फिर रेड एम एक्स आया, रेड एपिक आया, बहुत सारे इस तरह के कैमरे हैं जो फिर एलेक्सा है, एरे का, कई डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के अलग अलग कैमरेज हैं जिन पर हम लोग अच्छी लेंस यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखा जाता है कि ये लेंस कैरी हम कर सकते हैं कि नहीं, ये लेंस लेकर के हम उस जगह पर जा सकते हैं कि नहीं, इजीली शूट कर सकते हैं कि नहीं, और जो डी ओ पी है वो उसके बारे में, उस कैमरे के बारे में, उसके कैमरे के फंक्शन के बारे में जानता है कि नहीं, ये डिस्कस होता है। उसके बाद होता है कि हम लोग किस लाइट पर शूट करेंगे। कैमरामैन या डी ओ पी जो है वो लाइट्स का रिक्वायरमेंट देता है प्रोडक्शन को कि हमें इस शॉट के लिए ये ये लाइट्स चाहिए, ये लाइट्स चाहिए। पता चला दो ट्रक लाइट मंगवा ली। जरूरी नहीं है कि आप अच्छी film बनाने के लिए ढेर सारे लाइट्स का यूज़ करो, आप नेचुरल लाइट पर भी शूट कर सकते हो। और इवन then कि आप मोबाइल में जो टॉर्च होता है ना, उस लाइट से भी शूट अच्छे ढंग से कर सकते हो अगर आपको करने का तरीका मालूम हो तो। तो ऐसा नहीं है कि आपको film making के लिए बहुत ज़्यादा लाइट्स की ज़रूरत है। हमने जो बोला था ना कि वाई digital कैमरा, तो इसमें आपको ये समझना होगा ये काफ़ी कम लाइट्स में अच्छा सेंसिटिव पिक्चर्स ले सकता है, digital कैमरे के थ्रू आप ले सकते हैं। तो इसमें आपके दिमाग में सिर्फ होना चाहिए कि हमें शूट जो करना है दिखाना क्या है। तो जब टेक्निकली डायरेक्टर और डी ओ पी के बीच में तारतम्य बैठ जाता है कि हम लोग इसमें क्या क्या यूज़ करेंगे। कभी ऐसा है कि हमको कुछ दौड़ने का सीन लेना है, तो उसमें एक कैमरा आता है, उसका नाम है गोप्रो, राइट।
GoPro
तो गोप्रो का यूज़ कर सकते हैं हम लोग, छोटा सा कैमरा है।
GoPro
हाँ, गोप्रो गोप्रो कई तरह के, थ्री आ गया, फोर आ गया, उसमें बहुत सारे hero.
four K camera,
हाँ, तो उस गोप्रो कैमरे में क्या होता है कि वो फोर के तक रेजोल्यूशन। अच्छा, आप लोगों को मालूम है टू के फोर के आजकल टीवी आ रहे हैं, क्या होता है?
रेजोल्यूशन हाई होता है उसका, पिक्सल्स कम पड़ते हैं।
पिक्सलेशन है। फोर के तक अभी आया हुआ है टेलीविज़न या, लेकिन अभी भी इंडिया में फोर के का स्क्रीन नहीं है, टू के तक स्क्रीन है।
कस्टमर
फोर के पर शूट करते हैं लेकिन उसको फिर टू के में ले जाते हैं, टू के में कन्वर्ट करके ही काम होता है। और टू के से थोड़ा नीचे होता है full H D.
H D.
Full H D nineteen twenty into ten eighty का रेजोल्यूशन होता है। रेजोल्यूशन तो आप लोग कहीं से भी मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। लेकिन टू के फोर के के बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है कि जब आप फीचर film बना रहे हैं, बड़ी film बना रहे हैं, तो मिनिमम आपका टू के का रेजोल्यूशन ज़रूरी है। आपका जो भी कैमरा शूट कर रहा है वो टू के का हो, लेकिन ये ज़रूरी है, लेकिन एकदम आवश्यक नहीं है। आप मोबाइल से भी अगर शूट कर रहे हैं और प्रॉपर शूट किए हैं तो मैं उसको प्रोसेस करके ऐसा बना सकता हूँ कि वो थिएटर में रिलीज़ हो सके। कैमरा एंगल आ गया, कैमरा मूवमेंट आ गया, कैमरा शॉट्स आ गए, ये सारी चीज़ आपको तो अच्छी ढंग से आपको करनी ही पड़ेगी। दूसरा मैं महत्वपूर्ण चीज़ है कि आप जो बैकड्रॉप रख रहे हैं, यानी सेटिंग डिपार्टमेंट, उसको बोलते हैं आर्ट डिपार्टमेंट को सेटिंग डिपार्टमेंट भी बोलते हैं। जो सेटिंग करेंगे, जो आर्ट वर्क करते हैं, जो आपके सेट को तैयार करते हैं, वो बहुत अच्छा होना चाहिए। आपका मेकअप, हेयर, ये बहुत अच्छा होना चाहिए। आपका ड्रेस डिपार्टमेंट का ड्रेस का सिलेक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए। ये ये सब टेक्निकल पार्ट बता रहे हैं, अभी एक्टिंग पर नहीं आ रहे हैं। एक्टिंग तो एक्टर करेगा ही। आप अगर डायरेक्टर हैं तो आपको जब कास्टिंग करना है तो आप ये सोच के कास्टिंग करेंगे कि इससे हम कितना काम निकलवा लेंगे, वो पता चल जाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि आप देखते हैं कि ये एक्टर तो अच्छा नहीं है, लेकिन डायरेक्टर अगर अच्छा है तो उससे काम निकलवा लेगा। जब आप film की शूटिंग कर रहे होते हैं उसी समय एक आपका अलग टीम होती है जो एक रफ कट करता है, एडिटिंग का रफ बनाता है। क्योंकि क्या होता है, कभी कभी आप शूटिंग करते जाते करते जाते हैं पता नहीं चलता है और टाइम लेंथ हो गया। आप दो घंटे की film बनाने जा रहे हो, आपकी चार घंटे की film बन गई। बाद में आपको कटिंग करना बहुत मुश्किल है और उतना पैसा आपका फालतू जा रहा है। तो एक डिपार्टमेंट होता है जो ऑनलाइन उसी समय आपका दिन में शूटिंग हो गया, रात तक वो एडिट करके दिखा दिया कि लगभग ये आ रहा। तो उसमें दो फायदे हैं, एक तो आपको लेंथ मालूम हो जाता है कि हमारी शूटिंग का लेंथ कितना जा रहा है। दूसरा ये मालूम पड़ता है कि हमारा अगर कोई चीज़ माने आपको लगा कि यार ये मज़ा नहीं आ रहा, जो हम सोचे थे वो शूट हुआ नहीं, उसको आप फिर रहते हुए रहते लोगों के रहते रहते रीशूट कर सकते हैं। लेकिन एक बार शूटिंग कंप्लीट हो गया तो फिर उतने लोगों को लाना बुलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो प्रोडक्शन के समय हमने आपको एक चीज़ अभी बताई कि बाहर की टीम जब आती है तो बहुत अच्छे ढंग से उनकी पेपर वर्क तैयार रहता है। आपका भी पेपर वर्क तैयार होना चाहिए। जैसे आपको इस कमरे में शूट करना है, ये शूट आपका सीन नंबर तीन में है, पाँच में है, बारह में है, तीन बार इसी कमरे का शूटिंग है। तो आप क्या करेंगे कि एक ही दिन में ये तीनों शूट रखेंगे जो कि बाद में होना था। ऐसा नहीं कि एक बार किए फिर दूसरे जगह गए फिर दोबारा यहाँ पर आए, ऐसा नहीं। तीनों शूट रखेंगे एक ही दिन में, और उस दिन आपका जो असिस्टेंट डायरेक्टर होंगे उनको मालूम होना चाहिए कि इन तीनों दिनों के शूट में कौन कौन से कास्ट हैं। उन कास्ट को डेट दिया जाएगा कि ये इस तारीख को, बारह तारीख को इस जगह पर लोकेशन पर ये ये कास्ट चाहिए, तो वो कास्ट आपके मौजूद रहेंगे, कास्टिंग मौजूद रहेंगे। तीनों शूट कर लिए, अलग अलग ड्रेस करके वो चीज़ एडिटिंग में उसको अलग अलग कर देंगे, तो इससे आपके पैसे बचेंगे। तो इस चीज़ को करने के लिए असिस्टेंट्स की ज़रूरत पड़ती है। जो बोला जाता है ना कि डायरेक्टर के अंडर में चार पाँच छः असिस्टेंट होते हैं, तो उनका काम यही होता है। किसी का काम सिर्फ ड्रेस का कंटिन्यूटी करना कि यार फलाने डेट में ये ड्रेस चाहिए, फिर ये चाहिए, वो ड्रेसमैन के साथ वो कर लेगा। एक हो या सेटिंग डिपार्टमेंट के साथ कनेक्ट रहेगा कि वहाँ पर हमारे पीछे एक फ्लावर पॉट था, फिर से लगाओ, या फ्लावर पॉट चाहिए या नहीं चाहिए, कंप्यूटर चाहिए नहीं चाहिए, हमको क्या दिखाना है, ये देखेगा। तीसरा देखेगा कि जो बोल रहा है, जो स्क्रिप्ट में लिखा है, जो बोल रहा है वो प्रॉपर बोल रहा है कि नहीं, क्योंकि बाद में डबिंग तो करेंगे लेकिन अगर गलत बोल ही दिया तो डबिंग भी आपको गलत करनी पड़ेगी। तो इसके लिए वो पोर्शन देखा जाता है। एक चीफ असिस्टेंट होता है जो डायरेक्टर का माने एक तरह से पूरा काम करता है, डायरेक्टर केवल स्क्रीन पर बैठ के देखता है। ये हम बड़ी फिल्मों की बात कर रहे हैं, लेकिन जब आप छोटे लेवल पर करेंगे तो किसी की जरूरत नहीं, सारे काम आप खुद करिए। अगर एक चीज़ है कि आपको अगर अच्छी चीज़ कुछ बनानी है तो आपको खुद मरना पड़ेगा, आपको खुद अच्छा करना पड़ेगा, किसी के भरोसे मत रहिए। आप खुद जब करेंगे तो अच्छी चीज़ बनेगी। उसके बाद आप असिस्टेंट को काम बांट दीजिए कि देखो हमने ये सारा चीज़ कर दी, ये तुम देखो, ये तुम देखो, लेकिन आपको मॉनिटरिंग करना ही पड़ेगी उन चीज़ों की, ठीक है। तो प्रोडक्शन के समय हमारी जो शूट कंप्लीट होती है तो उसी दरमियान हमको ये पता चल जाता है कि हमारी film कैसी जा रही है, कैसा बन रहा है, किस तरह का हो रहा है। और अच्छा डायरेक्टर अगर होगा तो उसी समय पकड़ देगा कि ये film हमारी सही नहीं जा रही है या जा रही है। अगर नहीं जा रही है तो उसको फिर से आप ठीक करिए। होता तो ये है कि लास्ट तक पता नहीं चलता है कि film कैसे बन रही है। जिस समय ट्रायल होता है, हमने कई बार देखा कि एडिटिंग में भी हमको पता नहीं चला कि film कैसी बन रही है, लेकिन जब एडिट के बाद फाइनल मास्टर के बाद जब हम film देखने बैठे तब पता चला यार मज़ा नहीं आया। तो यही चीज़ अगर आपको पहले से पता चल जाए, अब मज़ा नहीं आया बोल के कुछ तो फ़ायदा नहीं है, आपको तो रिलीज़ करना ही है। तो जब आप ज़बरदस्ती का रिलीज़ करते हो तो वही film जाके फ्लॉप होती है। आपके कंटेंट अगर अच्छे हैं, आपके film बनाने का कंटेंट अगर अच्छा है और आपने उसे तरीके से बनाया, दो ही चीज़ लोग सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं। आप जब भी थिएटर में जाते हैं, एक तो ऑडियो जो आवाज़ है वो क्लियर समझ में आए, और जो पिक्चर दिखाई दे वो इतना दिखाई दे कि आपको समझ में आए कि लोग क्या कर रहे हैं। अगर अंधेरे में भी शूट हुआ है लेकिन आपको अगर film में इंटरेस्ट आ रहा है, समझ में आ रहा है। अच्छा, एक आप लोगों में से बताइए कि film का क्या ऐसा पार्ट है जो film को हिट बनाती है?
क्यूरियोसिटी। अच्छा, अगर क्यूरियोसिटी ये ना हो कि आगे क्या होगा तो film नहीं देखेंगे लोग या अच्छी नहीं लगेगी, ऐसा है।
सर मोनोटनस होना चाहिए।
एक ही चीज़ है लगभग, आप लोगों ने सही बोला। नहीं, लाफ्टर तो जरूरी नहीं कि जहाँ हंसी आए वहीं पर आपकी film अच्छी हो, ऐसी भी नहीं है। जहाँ रुलाई आए वहीं film अच्छी हो, ऐसा नहीं। एक ही चीज़ काम करती है, वो है इमोशन। अगर आपके इमोशन के साथ वो कनेक्ट हो गया, बस पिक्चर हिट, और कुछ नहीं। आप चाहे हंसिए, रोइए, चाहे जो भी चीज़ करिए, आपके इमोशन के साथ कनेक्ट होना चाहिए। आपको लगना चाहिए कि मैं उस किरदार में जी रहा हूँ, और आप अचानक भूल जाते हैं हर चीज़। कभी कभी आप लोग में से कोई एक्टर हैं या जो कुछ फिल्में बनाई हैं या जो भी चीज़, अचानक आप ना भूल जाते हैं कि मैं film मेकर हूँ, मैं एक्टर हूँ, कुछ नहीं। कुछ देर तक तो याद रहेगा, अच्छा बढ़िया एक्टिंग कर रहा है, अच्छा वो चीज़ यहाँ लाइट कम पड़ रहा है, ऐसा। लेकिन जिस समय आप उस चीज़ को भूल जाते हैं, आप उस film में बह जाते हैं, तो वो film हिट होती है। वही हिट का मेन फार्मूला है कि आपके इमोशन के साथ वो टच कर जाए। कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि film आप बैठ के देख लिए, उसके बाद लगा कि इस film को क्यों बनाया, इतना बुरा film क्यों बनाया, ऐसा क्यों होता है? क्या आपको नहीं लगता है कि आपको जब इतनी बात समझ में आ रही है कि इतनी बुरी film है, अच्छी नहीं है, तो बनाते समय प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, कैमरामैन, इन लोगों को नहीं लगा हुआ कि हम बेकार film बना रहे हैं? आखिर क्यों बुरी film बन जाती है?
इंटेंशन film बनाने का गलत होता है, या पैसा होगा या फेम पहले से ही अच्छी film ना बनाने।
नहीं नहीं, एक मिनट, अच्छी film का कोई डेफिनेशन नहीं है, लेकिन एक तो होता है कि film अच्छी नहीं लगी, लेकिन कुछ लगता है एकदम बकवास, ये क्या बनाया इसने, वो कोई मतलब ही नहीं होता।
Because you you're not able to connect with that particular movie और आप उससे कनेक्ट नहीं हो, उसके इमोशन से
हमारे emotion.
नहीं नहीं, आप नहीं, कोई भी नहीं, किस, किसी ने भी पसंद नहीं किया।
कनेक्ट नहीं हो।
होता क्या है, जब film की स्टोरी लिखी जाती है उस समय अच्छी होती है, ठीक ठाक ही होती है, हम नहीं कह रहे हैं कि बहुत अच्छी होती है, <clears throat> लेकिन लगभग ठीक ठाक होती है। बनते बनते वही आ जाती है मेन डायरेक्टर।
हम्म
डायरेक्टर हैंडल नहीं कर पाया उस चीज को, पूरा ले नहीं पाया। उसने सोचा था तो कि ठीक ठाक ही बनाएंगे, या तो किसी film का नकल किया होगा या कुछ भी किया होगा, सोचा था उसने कि मैं अच्छा बनाऊंगा, लेकिन क्या क्या मजबूरी आती है।
हम्म
पहली मजबूरी है कि उसको खुद नॉलेज का ना होना, वो डायरेक्टर है ही नहीं है। कुछ रीजनल फिल्मों में डायरेक्टर किसको बोलते हैं मालूम है? जिसका दस हीरो हीरोइन से या बड़े आर्टिस्ट से परिचय हो और उसको ला सकता है तो डायरेक्टर बन जाता है।
हम्म
है कि नहीं ऐसा? मैक्सिमम अच्छा, फिर जैसे कोई भी film अगर हम बोलेंगे कि मैंने ये film बनाई, तो पहला क्वेश्चन आपके मन में क्या आएगा, हीरो कौन था, तो वहीं तो बेचारा चुप हो जाए, जो नए film मेकर है वो कहाँ से बड़े हीरो को लाए। वहीं पर तो वो भूल जैसे फिर बोलेगा वो कि मैं न्यू कमर्स को लेके एक अच्छी वो पर फिर अच्छा, फिर हीरो के बाद तो हीरोइन पर आएंगे, उसके बाद आ जाए कि अच्छा मैंने स्टोरी कोई पूछता नहीं है, बाकी सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो डायरेक्टर के लिए यहाँ पर ज़रूरी है कि कौन किसको साइन करा पाएगा। साइन तो करा दिया लेकिन उसको बनाने की तमीज़ नहीं है, उसको मालूम नहीं है। तो वहाँ पर क्या होता है कि दो तीन दिन के अंदर पूरे टीम को पता चल जाता है कि डायरेक्टर जानता नहीं है, तो दूसरे लोग हॉबी होने शुरू कर देते हैं।
कुछ नहीं जानता।
पहला तो हॉबी कौन होता है? कैमरामैन।
कैमरा मैन।
सबसे पहला उसके ऊपर आता चढ़ता, सर आप बैठिए ना, आपके मॉनिटर पर देखिए, अरे लाइट वहाँ लगा रहे, वो चेक कर। अब वो जब आप लोगों ने शूटिंग में कभी कोई गया है, आप कभी देखे होंगे इतना ज़्यादा शोर होगा, ये लगा ये कर, आपको लगेगा कि क्या बड़ी चीज़ बन रही है।
हम्म।
जब आप थिएटर में उसी film को देखें, यार इसी के लिए इतना चिल्ला चिल्ली कर रहे थे। आप उसको शांति से भी बना सकते हैं अगर आपके अंदर थॉट है ना। बाहर की टीम कभी आए, विदेशी टीम, उनकी आप making का तरीका देखिए। एक तो उनका इतना ज़्यादा पेपर वर्क तैयार रहता है कि उनको ज़रूरी नहीं पड़ता, उनको मालूम है ग्यारह बज के पचपन मिनट पर हमको ये शॉट लेना है तो ये शॉट लेना है, और डायरेक्टर जोर से एक्शन रोलिंग ये सब यहाँ पर चलता है अपने को बताने के लिए कि माइक पर बहुत जोर जोर से। अब तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती, हम तो हम शॉट जब लेते हैं तो हम तेज direction, हाँ जब दूर रहता है तब बोलना पड़ता है एक्शन, अदरवाइज अगर हम ऐसे ही कर दिए तो कैमरामैन समझ गया कि शॉट लेना है और उसको मालूम है कि हमको यहाँ शॉट देना है, वहाँ चल जाएगा। पहले लोग क्लैप या एक्शन ये सारी चीज़ क्यों बोली जाती थी? जिस समय फिल्मों में शूट होता था ना, रील पर हम लोग जब सेलुलाइट पर शूट करते थे उस समय क्लैप बजाया जाता था, आज भी बजता है, वो लगता है कि हाँ क्लैप। क्लैप का मेन होता है सिंक्रोनाइजिंग के लिए, वो वीडियो और ऑडियो का सिंक्रोनाइज करता है सिंपली, कि जिस समय क्लैप का आवाज़ है कट, उस समय उसमें दोनों क्लैप का बोर्ड ऐसे जुड़ना चाहिए। अगर ये जुड़ा और क्लैप की आवाज़ यहाँ मिल गई तो आपका आगे का सारी चीज़ सिंक्रोनाइज हो जाएगा, यानी जो डायलॉग्स आपके बोल रहे हैं आपके लिपसिंग के हिसाब से चलेगा। अब digital वर्ल्ड में तो इतना अच्छा सॉफ्टवेयर है कि आप सिर्फ सॉफ्टवेयर में दोनों चीज़ डाल दीजिए, ऑडियो वीडियो, वो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर जो है आप सिंक्रोनाइज कर देगा, वो लिप्स को मिला करके ऑडियो को बराबर कर देगा, आपको कुछ ज़रूरत ही नहीं, ईजी हो गया। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि आज के डेट में digital filmmaking इतना ईजी है कि आप जो पहले दो साल का कोर्स करके, आज भी कोर्स चल रहे हैं, साल भर दो साल के कोर्स कर रहे हैं, लेकिन मैं जानता हूँ कि सिर्फ दस दिन, आठ से दस दिन में आप अपने से खुद मूवी बना सकते हैं। अगर आप चाहें तो दस दिन की नॉर्मल ट्रेनिंग लेकर के आप बनवा सकते हैं किसी से, या खुद कर सकते हैं, खुद बना सकते हैं। Digital filmmaking start कर सकते हैं बनाना।